राजेंद्र जैन साहब अब जुड़े हैं हमारे साथ अजमेर से। नमस्कार सर, बताएं।
नमस्कार साहब आप सबको।
जी।
मैं कहता कहना चाहता हूँ कि सरकारी स्कूलों के स्तर में सुधार क्यों नहीं हो रहा है? सरकारी स्कूलों की हालत ऐसी कैसी है जबकि करोड़ों रुपए खर्च होते हैं।
हम्म
इसको बाकायदा गवर्नमेंट जो मान्यता प्राप्त देती है प्राइवेट को, उनके ऊपर प्रतिबंध लगाया जाए, दस परसेंट से ज्यादा नहीं बढ़ाया जाए।
जाहिर है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है और इसके पीछे वजाहत काफ़ी हैं। कुछ रिएक्शंस हैं पेरेंट्स के, वो फिर से आपको दिखाना चाहेंगे। जाहिर सी बात है, चिंताएं हैं यहाँ पर, लेकिन उससे पहले लक्ष्मीकांत पारिक साहब, महाराष्ट्र पैटर्न आपकी सरकार लाई, अशोक गहलोत सरकार में तमिलनाडु पैटर्न था, दोनों को लेकर कई चीज़ों में ऐतराज़ भी हुआ और आज भी है। अभी फिर हेमलता जी ने जिक्र किया, गुजरात मॉडल भी आने वाला है जिसकी देश में चर्चा है, लेकिन अभिभावक पर मार कहाँ पर पड़ रही है, सरकार इस बात को समझ पा रही है?
निःशुल्क सरकार संबंधित तभी से दो हज़ार अधिनियम दो हज़ार सोलह शुरू किया है सरकार ने, लागू किया है। लेकिन देखिए अब यह हेमलता ने कहा कि यदि हम स्कूल वाला शोषण नहीं होने देंगे, हाई कोर्ट जाएंगे।
हम्म
आप हाई कोर्ट जाए, आपका अधिकार है, लेकिन आप मान के चले भारतीय जनता पार्टी सरकार अभिभावकों का शोषण नहीं होने देगी, आर्थिक रूप से न छात्रों का शोषण होने देगी न अभिभावकों का शोषण होने देगी।
बिल्कुल जाएंगे,
जी
मान के चलिए ये वसुंधरा राज्य की सरकार है और किसी भी सूरत में अभिभावकों का शोषण होने नहीं देंगे।
होना भी नहीं चाहिए, हम भी यही चाहते हैं।
आपकी अकाउंटेबिलिटी तय होगी और अकाउंटेबिलिटी तय होगी।
जी
आप लोगों को जो जो आप लोगों ने एक इस देखिए शिक्षा, देखिए इनकी सब,
कैसे होगा, कैसे संभव हो पाएगा? आ रहा हूँ
तीन साल तो निकल गए, कब करोगे?
देखिए आप तीन साल निकल गए, आपने आप तो बात ही
तीन साल तो निकल गए, अब
आ रहा हूँ
नहीं करी इस बारे में,
कब करोगे?
मैम, आ रहा हूँ।
ज़्यादा ठीक है, आपकी तो बहुत ही गंभीर है, आप लोग कुछ किया ही नहीं इस बारे में। यदि आप भी कुछ करते दो हज़ार ग्यारह में शुरुआत करते तो आज ये दिन देखने नहीं पड़ते।
अरे आप तो आप तो बस एक ही एक ही जुमला है कि पिछली सरकार ने कुछ नहीं किया, बस
यदि आपने कुछ की दो, अरे मैडम मोहतरमा दो हज़ार ग्यारह में
इसको देखा उसको देखा,
इस जुमले को आप
दो हज़ार ग्यारह में
सब निकले
रहने दो।
कुछ तो करते, दो हज़ार ग्यारह से तो आप आते कहीं लाइन पर
व्यापारी, बस बहुत हो गया।
जुमले
आते, दो हज़ार ग्यारह से चले आप और लगातार भी सरकार रही, आप कुछ नहीं कर पाए, कुछ तो करती आप भाई।
स्नेहलता जी, ये जो सरकार है काम कर कर रही है, आपको लग रहा है देवनानी जी रोजाना बोलते हैं, असर हो रहा है कहीं पर?
देखिए, देवनानी जी ने बोला, एक्ट भी बनाया उन्होंने, लेकिन लागू नहीं कर पाए।
हम्म
अब कहाँ क्या खामी रही, अधिकारी हैं वो लागू नहीं होने दे पा रहे हैं या एक्ट पूरी तरह से बन नहीं पाया है, कहीं तो खामी रही है। लेकिन अब शिक्षा मंत्री और सरकार दोनों को चाहिए कि पूरे कानून रूप को कानून को इस कानून को बहुत अच्छे से,
आ रहा हूँ आ रहा हूँ। एक आरटी का जिक्र यहाँ पर हो रहा था कि कहीं ना कहीं निजी स्कूलों पर असर पड़ता है, आरटी का बोझ पड़ता है, लेकिन क्या सच में निजी स्कूलों में इतने बच्चे आरटी के तहत जा रहे हैं जो कोटे में है, कंप्लीट हो रहा है वो कोटा?
नहीं, जो कोटे में है वो जा ही नहीं पा रहे हैं।
हम्म
असली तो यही है कि वो जा ही नहीं पाते हैं, और जो जाने लायक नहीं है और जो फीस भर सकते हैं वो भी अप्रोच से आर टी आई में प्रवेश लेते हैं। अब ये स्कूल वालों की खामी है इसमें कि वो क्यों देते हैं इसमें एडमिशन।
हेमलता जी, अब वो आप वाला पक्ष बताएं,
देखिए, अभी आपने पॉइंट उठाया है, हो सकता है मैम को मालूम ही नहीं हो, अभिभावकों को अधिकतर ये बात ही मालूम नहीं है। आरटी के अंतर्गत जो एडमिशन हुए दो हज़ार बारह से लेके आज तक के, मैं आपको सैकड़े स्कूल के नाम बता सकती हूँ जिनका आज तक एक पैसा ही नहीं आया। उनमें से एक स्कूल मेरा भी है, पंद्रह लाख रुपए सरकार के आज तक नहीं आए हैं दो हज़ार बारह से लेके आज तक। ऐसे ही लाखों रुपए स्कूलों के बकाया है। स्कूल संचालक कहाँ से लाएगा वो पैसे? क्या उसके पास पेड़ उगा हुआ है?
आपने अब एडमिशन लेना शुरू रखा है या बंद कर दिया?
No, it's it's going on, जारी है। स्कूलें एडमिशन तो ले रही है, वो बाध्य है, लेकिन क्या वो सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि आरटी का पैसा उन पे उन पे समय पे भुगतान किया जाए? वो टीचर्स को कहां से देंगे?
हम्म
अब बात आती है महंगाई की कि हर साल बढ़ाते हैं। अरे फीस वृद्धि फीस वृद्धि के नाम पर आपने हाहाकार मचा दिया। मुझे बताइए, यही बीजेपी अभी बात करे, पिचासी रुपए सिलेंडर पे बढ़ा दिया, वो महंगाई नहीं बढ़ी क्या? डीजल पेट्रोल आलू टमाटर दाल के दाम नहीं बढ़ते?
बिल्कुल चर्चा करेंगे, कभी आप आइए इस विषय पर चर्चा करेंगे, निश्चित मान के चर्चा करेंगे।
आप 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 दाम नहीं बढ़ाते? पहले सुनिए, सुनिए का मादा रखिए, सुनिए का मादा रखिए, सुनने का
जब महंगाई चर्चा होगी आइए कांग्रेस की तरफ से आना, बिल्कुल बात करेंगे इस विषय पर। अरे मैडम आपको
सब्र से सुन लीजिए भाई,
आप सुनने का मादा
देखिए, मैडम सुन
सब्र से
रखिए ना
लीजिए, इस
सुन
इस्माइल साहब।
बारे में
लीजिए, सब्र से
मुझे
यूपी की और
सुन लीजिए आप।
बताइए,
भारत देश की जनता निर्णय कर चुकी है, आप चिंतित नहीं हो। राजस्थान में निर्णय हो जाएगा और धौलपुर रिजल्ट आएगा, आप चिंतित नहीं हो, बिल्कुल भी चिंतित नहीं हो, बिल्कुल चिंतित नहीं हो आप इस बारे में।
आपका फैसला गलत है, आपका आप कोई खुदा नहीं है, भगवान नहीं है कि आपका फैसला जो है वो मान्य होगा, उसका भी विरोध होगा।
अरे आप
चलिए, कुछ अभिभावक
मैं ये बता रही हूँ, फीस
विरोध होगा तो देखेंगे।
हैं हमारे साथ फोन लाइन पर, फिर से जुड़े हैं।
वृद्धि पे फीस वृद्धि पे इतना हाहाकार क्यों है?
लक्ष्मीकांत जी, लक्ष्मीकांत जी रोक रहा हूँ और आप, आपके पास आऊंगा। हेमलता जी, जाकिर साहब हैं बीकानेर से और अशोक पंडित जी अजमेर से। नमस्कार जाकिर साहब, बताएं
नमस्कार साहब। सर मैं ये कहना चाहता हूँ, जब तक बिचौलिए और ये भ्रष्टाचारी लोग खत्म नहीं होंगे ना, ये देश का ऐसा ही होना है सर, कुछ नहीं होना। स्कूलों के अंदर जो बच्चे हर साल एडमिशन फीस, जबकि बच्चा पहली से लेके पांचवी आठवीं तक पढ़ता है तो हर साल एडमिशन फीस किसकी है? एक बार जब बच्चा एक स्कूल में एडमिशन लेता है तो एक बार फीस लगनी चाहिए, तब तो वो लास्ट तक पढ़े। हर साल एडमिशन फीस काहे की होती है? और दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ कि किताब के ऊपर चालीस रुपए प्रिंट और एक सौ दो रुपए एक सौ दस रुपए प्रिंट लगा के बेचते हैं। और ये मैंने कई बार आपके आपने ऑब्जेक्शन तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन मैं मंत्री जी से दरख्वास्त करूंगा इस नए सत्र के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी व्यवस्था लागू कीजिए कि आपको पता चले कि देश के लिए हमने शिक्षा के लिए अच्छा काम किया है।
जी, क्या होना चाहिए? अशोक पंडित साहब नमस्कार, शुक्रिया जाकिर साहब जी।
नमस्कार पारिक साहब, ये प्राइवेट स्कूलों में जो फीस का तांडव है ये अब अपने उच्चतम स्तर पहुंच चुका है। आज एक बच्चा अजमेर में एल के जी की एडमिशन के लिए गया तो उसको छह हजार रुपये एक साल की फीस बताइए।
हम्म
आप थोड़ा अंदाजा लगाइए कि गरीब आदमी इनकी तरफ कैसे देख सकता है। इनके जो प्रतिनिधि बैठे हैं और डिफेंस और वकालत कर रहे हैं, आज इन स्कूलों के मालिक मर्सिडीज गाड़ियों में कारों में घूम रहे हैं, जिनके पास स्कूटर नहीं हुआ करता था। ये लोग।
बिल्कुल वो पहलू है, लाजमी है, चिंता वाली बात है। जोधपुर से कुछ रिएक्शन आए थे, बाइट टू का जो सेगमेंट है वो हम जल्द आपके बीच में लेकर आएंगे, जहां पर जोधपुर के कुछ गार्जियंस का, क्योंकि पहले आपने जयपुर को सुना, जोधपुर वालों का क्या कुछ कहना है, हम जल्द जुड़ेंगे उस पहलू को लेकर। अब हेमलता जी आप बताइए, आरटी में क्या सरकार ने उन तमाम बातों को दरकिनार कर दिया है, फिलहाल आपको निराशा हाथ लगी है?
देखिए, एज पर आरटी एक्ट एलिमेंट्री एजुकेशन देना it is a duty of the government, ये एक्ट के हिसाब से मैं बात कह रही हूँ। एक से लेके मतलब नर्सरी से लेके एट्थ स्टैंडर्ड तक के बच्चे की, चौदह साल तक के बच्चे की एजुकेशन देना सरकार की जिम्मेदारी। अगर वो प्राइवेट में पढ़ रहा है तो उसकी फीस सरकार वहन करेगी। ये सरकार अपनी बात तो छुपा जाती है, डिपार्टमेंट अपनी बात छुपा जाता है। क्या इन्होंने कभी इस बात के लिए जिक्र किया कि स्कूलों को पैसा क्यों नहीं दे रहे हैं? लाखों करोड़ों रुपया स्कूलों का डूबा हुआ है। एक संचालक के पास में कोई एक एक हवाई पेड़ नहीं है कि वो बोलेगा मुझे अब, अब मुझे पचास लाख चाहिए, मुझे एक, एक करोड़ रुपया चाहिए, कहाँ से आएगा? ये सरकार की और स्कूलों की चैन है, it is a chain system.
Manju ji, आपके सरकार के दौर में भी दो हज़ार बारह में भी ऐसा ही हुआ जो बता रही हैं हेमलता जी, तब से पैसा अब तक नहीं आया।
नहीं, पैसा बराबर आ रहा है, ऐसी बात नहीं है। यदि आ,
आप भी स्कूल चलाती हैं, आपके पास आ रहा है आरटी का पैसा?
बिल्कुल आ रहा है, अभी नहीं आ रहा है लेकिन
कब से
अभी नहीं आ रहा।
हाँ अभी नहीं आ रहा, अभी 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 तीन साल से नहीं आ रहा है,
नहीं आ रहा है? क्या आपको सिक्सटीन सेवनटीन की मिल गई किश्त? ये देखो आप
<laughs> लक्ष्मीकांत जी जवाब चाहूंगा, आरटी में पैसा तो नहीं आ रहा, ये तो है,
अभी बिल्कुल तीन साल से बैंक अकाउंट प्रूफ है हमारे पास, नहीं आ रहा है।
देखिए
दो हज़ार बारह से ना आ रहा हो, भले अभी ना आ रहा हो।
और और आरटी में कटौती भी करी है इन्होंने, जो पहले ढाई लाख की आय थी अब एक लाख की आय कर दी है।
देखिए
पहले बच्चे की उम्र की बाधित नहीं था, अब उम्र बाधित कर दी है। और तीसरी बात, केवल बी पी एल परिवार को जोड़ा है, तो बी पी एल परिवार तो मात्र सोलह हजार है, और जबकि जयपुर की जनसंख्या है पैंतीस लाख अड़तालीस हजार, तो कहाँ मतलब आरटी का फायदा आम जनता को मिल रहा है?
चलिए जोधपुर से एक अभिभावक हमारे साथ जुड़े हैं, नारायण सिंह जी, उनसे बात कर लेते हैं। नारायण सिंह जी नमस्कार, क्या Private Schools के मनमानी का दौर जारी है जोधपुर में भी?
हाँ नमस्कार सर, बिल्कुल मैं बताना चाहूंगा सर, जोधपुर में सब प्राइवेट स्कूलों में मनमानी का दौर जारी है।
जी,
वो मनमानी फीस वसूल रहे हैं और नियम के अनुसार तो जो संस्था में है जो जो फीस ले रहे हैं वो संस्था में लगाना होता है, जबकि आज प्राइवेट संचालक है।
आपके बच्चों की स्कूल फीस कितनी बढ़ गई इस साल?
वो मेरी बच्चे की स्कूल फीस पिछले साल से इस साल पैंतालीस रुपए बढ़ा दी है एक साथ में।
अच्छा,
कितने परसेंट हुई सर?
फिर ऐतराज है आपको, इतना तो महंगाई बढ़ गई होगी, स्कूल के खर्चे बढ़ गए होंगे, बिजली का दाम बढ़ा होगा।
पैंतालीस मैं एक नॉर्मल स्कूल में मेरे बच्चे को पढ़ा रहा हूँ। मेरे बच्चे की फीस जैसे नौ हजार समथिंग थी, अब पैंतालीस रुपये जोड़ दी। उसके अलावा जैसे मेरे बच्चे की किताबें हैं,
पैंतालीस सौ रुपये बढ़ गई,
गलत है वो,
साढ़े सात हजार रुपए की किताबें आई है बच्चे की।
लगभग पचास परसेंट बढ़ गई इस हिसाब से।
ये गलत है, बिल्कुल गलत है,
बहुत ज़्यादा,
जुड़ने के लिए शुक्रिया, मैं
हम साथ में नहीं है ऐसे
पचास परसेंट तो बहुत ज़्यादा।
आऊंगा आपके पहलू पर, आरटीई पर बात कर रहे हैं।
जी।
लक्ष्मीकांत जी आपके पास आ रहा हूँ, पैसा क्यों नहीं दे रही सरकार?
देखिए ऐसा नहीं कि पैसा सभी स्कूलों नहीं मिल पा रहा, अधिकांश स्कूलों में पैसा जा चुका है और लगातार ये पैसे प्रक्रिया शुरू है। कुछ स्कूल
क्योंकि आरटी कानून बंद करने की बंद करने की मंशा है, इसलिए पैसे नहीं दे रहे हैं।
अब आप नाम बता दीजिए जिन स्कूलों के पास पैसा जा रहा है।
आरटी कानून बंद करने की मंशा है, इसलिए बीजेपी सरकार स्कूल वालों को पैसे नहीं दे रही है।
अब ये बीजेपी सरकार ने, कांग्रेस सरकार ने दी, मैं तो हेमलता जी की बात को मानूं या आपकी बात को समझ नहीं आता।
कौन
आप स्कूल चला रही हैं, मैं आपने आपने बड़ी तेजी का पहले मिल रहा था नहीं मिल रहा, दो हजार दो हजार बारह से दो हजार बारह से पैसा नहीं मिल रहा, विषय हो सकता है।
नहीं तो चला रही है तो हेमलता जी के अलग बात है, हमारी अलग बात है।
देखिए इसमें अश्विन जी सीधे तौर पर दो तीन बातें हैं।
हम्म
क्या होता है, इसमें कुछ समय समय पर संशोधन हुए हैं, उन संशोधनों को न स्कूल ने समझ पाया न अभिभावकों ने समझ पाया, और इसके अंदर कुछ या कुछ एक था कि कुछ वार्ड्स के उसी वार्ड, देखिए देखिए नहीं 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 इसी विषय पर आ रहा हूँ, सीधे सीधे आप बात सुनने प्रयास करें।
अल्टीमेटली सरकार का गोल पूरा नहीं हो रहा कि गरीब बच्चे एक बड़ी स्कूल में जाकर अच्छी तालीम हासिल कर पाए।
हमारा विषय था वार्ड के उसी वार्ड में रहने वाले बच्चे को उसी वार्ड में एडमिशन मिले, ऐसा कुछ स्कूल से ऐसा नहीं किया। अन्यंत्र लोगों को अपने लोगों को लेकर के स्कूल, अरे ले लिया ले लिया ले लिया मैडम, इसीलिए आपकी फाइल ठुकी हुई
वो ले ही नहीं सकते सर, लॉटरी से सिस्टम है, लॉटरी से सिस्टम है, स्कूल ले ही नहीं सकते।
नहीं नहीं नहीं, ये
गलत बात,
है, उन्हीं फाइल पर ऑब्जेक्शन है,
लक्ष्मीकांत जी लॉटरी है,
गलत बात।
उन्हीं फाइल पर ऑब्जेक्शन है,
लॉटरी से नहीं नहीं
ऑब्जेक्शन ये है,
उन्हीं फाइल पर
लॉटरी से एडमिशन है,
ऑब्जेक्शन ये है कि बजट नहीं
ऑब्जेक्शन है।
लॉटरी से।
आप कितने, अच्छा मैडम मैडम हेमलता जी आप ये बता
है, ऑब्जेक्शन ये है कि बजट जो आया था
अभी लॉटरी
दें,
वो अन्य कार्यों में
से
अरे हेमलता जी आप
खर्च हो गया।
कैसे लेंगे,
बताइए।
हेमलता ये बता दें,
लॉटरी से एडमिशन है।
हाँ हाँ,
हेमलता ये बता दें कितने स्कूल को पैसा नहीं मिला, गिनती करके बता दें, आपके स्कूल के अलावा बताना।
मैं बताऊं आपको चालीस, मैं बता रही हूँ ना आपको, मेरे पास तो पूरे पूरे आंकड़े मौजूद है।
अरे आंकड़े प्रस्तुत करें मैडम प्लीज, दिखाए ना, चालीस परसेंट नहीं, परसेंट नहीं, कुछ के नाम बताइए, अरे कुछ के नाम तो बताइए, आपके स्कूल का किसी के नाम बताइए, आपके स्कूल का किसी का नाम बताइए ना, अरे बताइए ना किसी का नाम तो
चालीस परसेंट स्कूलों को मैं ला दूंगी, बिल्कुल, I will show you. चालीस परसेंट स्कूलों को पैसा नहीं मिला है और कारण ये आ रहा है, आप सुनिए तो सही, आप बोले तो दीजिए।
अरे मैं बता रही हूँ
एक चीज
बताइए,
ना,
बताइए, चालीस परसेंट स्कूलों को पैसा नहीं आया
अरे किसी का नाम तो बताइए मैडम, बताइए ना प्लीज।
चलिए, ऐसा नहीं है,
है और कारण ये बताया जा
प्रतिशत नहीं, प्रतिशत नहीं पूछ रहा
ये बहस की
रहा है बजट नहीं
मैं।
जीत
सुनो, मैं स्कूल
है।
नहीं है, ये बहस की जीत नहीं है।
का नाम बता रही हूँ।
स्नेहलता जी, फिलहाल ये है समस्या है।
आपके
देखिए अश्वनी,
अब पेरेंट्स, मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ इस पर आ रहा हूँ सर, आ रहा हूँ, प्लीज।
चिल्लाने से सही हो जाएगा क्या? चालीस परसेंट स्कूलों को पैसा आज भी नहीं मिला है
अश्वनी जी चालीस,
मैं मान लिया चालीस परसेंट है, अब कम हो गया है, परसेंटेज कम हो गया है सर, परसेंटेज कम हो गया है।
और ये पेपर में आ चुकी, क्या मीडिया को झुटलाएंगे क्या आप?
मैं आपके पास आ रहा हूँ स्नेहलता जी, जानना चाहता हूँ पेरेंट्स वेलफेयर सोसाइटी अब ऐसे स्कूल जो कि मनमानी फीस वसूली करते हैं उन पर अंकुश के लिए क्या कार्रवाई करेगी?
कार्रवाई क्या करेगी, हम सरकार के पास जा सकते हैं, अभिभावकों को प्रेरित कर सकते हैं कि आप लड़ो बराबर, संघर्ष करो।
कुछ स्कूलों की, क्योंकि एक शुरुआत में हर किसी ने कहा शिकायतें अक्सर दर्ज नहीं होती, पेरेंट्स डरते हैं कि ठीक है मेरे बच्चे का भविष्य बिगड़ जाएगा, ऐसे हालात में एक एसोसिएशन है, एक संघ है, वो काम कर सकता है।
डरते हैं, बिल्कुल डरते हैं, हम्म हम्म
क्या आप ऐसे स्कूल्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं?
कर रहे हैं और बहुत तीन साल से हम कंटिन्यू कर भी रहे हैं इस पे, और कुछ अंकुश लगा भी है, पहले से कुछ कम हुआ है, लेकिन स्थिति जितनी सुधरनी चाहिए उतनी नहीं सुधर पाई है।
हम्म
इसके लिए हम सब दोषी हैं, हम सब दोषी हैं इसके लिए।
आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ। चलिए ब्रेक ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक के बाद लौटेंगे तुरंत। आखिरी दौर में सबके सुझाव और बाद में लक्ष्मीकांत जी से जानना चाहेंगे इन सुझावों पर क्या सरकार काम कर पाएगी। ब्रेक के बाद।
प्राइवेट स्कूल वाले अपनी मनमर्जी कर रहे हैं और मनमर्जी से फीसें बढ़ा देते हैं और प्राइवेट स्कूलों में बच्चों को पढ़ाना हमारी मजबूरी हो जाती है, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में जो भी स्टाफ है, टीचर्स है, वो ध्यान दे देते नहीं है, इसलिए हमारे को मजबूरन प्राइवेट स्कूल में बच्चों को एडमिशन करवाना पड़ता है। प्राइवेट स्कूल वाले फीस तो ले रहे हैं, उसके बावजूद जो किताब मार्केट में पंद्रह रुपए में आ रही है वो उसका खुद का लेबल लगा के वो किताब सात सौ सात सौ आठ सौ आठ सौ रुपये में बेच रहे हैं।
अपनी बच्ची का सेट लेने गया था एक प्राइवेट स्कूल में, चौदह सौ आठ रुपये लिए उन्होंने, और किताब सिर्फ तीन किताबें और तीन कॉपी, और स्कूल वाले बाध्य कर रहे हैं वो कॉपीज यहाँ से लेनी है, कलर्स यहाँ से लेने, ये लेने, वो लेने, वो लेने। मैंने उनको बोला मेरे को रिटर्न करवाने, तो क्या रिटर्न होंगे नहीं।